नमस्कार, इन खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। भारत बनाम बांग्लादेश के बीच एक ऐतिहासिक टेस्ट मैच कोलकाता में जारी है। जी हां, पिंक बॉल से डे नाइट टेस्ट मैच खेला जा रहा है और इस मैच में अब तक के जो हीरो रहे हैं वो हैं इशांत शर्मा। इशांत शर्मा ने पाँच विकेट लिए हैं बाईस रन देकर और बांग्लादेश टीम को एक सौ छह रनों पर समेटने में उन्होंने अहम भूमिका अदा की है। ऐसे में गुलाबी गेंद से पहली बार भारतीय टीम और बांग्लादेश की टीम टेस्ट क्रिकेट खेल रही है और उसके साथ में पाँच विकेट लेने का एक नया कारनामा इशांत शर्मा ने अपने नाम किया है और इतिहास रच दिया है। जी हाँ, गुलाबी गेंद से पहली बार पाँच विकेट लेने वाले पहले भारतीय बने हैं इशांत शर्मा। इससे पहले सफ़ेद बॉल से किस भारतीय ने पाँच विकेट लिए थे और लाल बॉल से किस भारतीय ने पाँच विकेट लिए, उसके बारे में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। दरअसल उन्नीस सौ बत्तीस में मोहम्मद निसार, जो कि भारत के एक तेज गेंदबाज हुआ करते थे, उन्होंने लॉर्ड्स के मैदान पर पांच विकेट झटके थे। तो वहीं उन्नीस सौ इक्यानवे में पर्थ के मैदान पर रवि शास्त्री ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लाल सफ़ेद बॉल से, माफ़ कीजिएगा, यानी ओ डी आई फॉर्मेट में पांच विकेट अपने नाम किए थे। अब ऐसे में गुलाबी गेंद यानी जो तीसरा रंग आया है क्रिकेट की गेंद का, उसके अनुरूप या उसके हिसाब से देखा जाए तो इशांत शर्मा पहले ऐसे भारतीय तेज गेंदबाज बने हैं जिन्होंने पाँच विकेट अपने नाम किए हैं। एक अलग रिकॉर्ड है, एक अलग वाक्य है ये जो हमेशा याद रखा जाएगा। और इशांत शर्मा का ये स्पेल या कह लीजिए ये बॉलिंग फिगर बेहतरीन रहा, क्योंकि भारत में अपने बारह साल के टेस्ट अंतर्राष्ट्रीय करियर में ये उनका पहली बार पांचवा विकेट का हॉल ऑफ फेम है जो उन्होंने भारतीय सरजमी पर लिया है। अगर ओवरऑल बातचीत की जाए गुलाबी गेंद से बेस्ट बॉलिंग फिगर की, तो दो हज़ार सोलह में वेस्ट इंडीज़ के फिरकी गेंदबाज देवेंद्र बिस्सू ने उनचास रन के पाकिस्तान के खिलाफ आठ विकेट अपने नाम किए थे। उसके बाद से कई सारे ऐसे बॉलर्स हैं जिन्होंने हाँ पाँच पाँच विकेट लिए हैं गुलाबी गेंद से, क्योंकि ये गुलाबी गेंद स्पिनर से ज़्यादा तेज़ गेंदबाजों के लिए लकी साबित होती है, क्योंकि ग्यारह टेस्ट मैचेस अब तक डे नाइट टेस्ट खेले गए हैं गुलाबी गेंद से, उनमें दो सौ सत्तावन विकेट तेज़ गेंदबाजों के नाम है। तो ग्यारहवें ऐसे खुद बॉलर बने हैं इशांत शर्मा जिन्होंने ओवरऑल डे नाइट टेस्ट और गुलाबी गेंद से पांच विकेट लिए हैं, जो कि विश्व के सभी बॉलरों को मिलाकर हैं, लेकिन भारत के पहले ऐसे गेंदबाज बने हैं। और यही कारण है कि टीम इंडिया फिलहाल ड्राइविंग सीट पर है कोलकाता ईडन गार्डन्स में जो डे नाइट टेस्ट खेला जा रहा है उसमें। इस मैच से जुड़ी जो अपडेट आएगी मैं आपको देता रहूँगा, देखते रहिए इन खबर। धन्यवाद।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।